हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? और आज दिन है मंगलवार और तारीख है आज 25 जनवरी और ये व्लॉग जाएगा 26 जनवरी को। और सबसे पहले आपको, आप सभी को मेरी तरफ से गणतंत्र दिवस की 26 जनवरी की हार्दिक शुभकामनाएं। और अभी आप ये सोचो कि मैं इतना लेट क्यों हूँ, ये करीबन टाइम है साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का। और साढ़े ग्यारह बजे मैं जो है नाश्ता बना रही हूँ। आप सोच सकते हो आज मैं इतना लेट क्यों हूँ। सिर्फ <clears throat> मैंने कप चाय पी है और बच्चों ने दूध पिया है, उसके अलावा घर में कुछ भी नहीं बना है। और ये आलू उबाल के अच्छे से मैश करके इसमें जो भी मसाला मुझे इंग्रेडिएंट मिलाने थे वो मैंने इसमें मिला के फ्रिज में रख दिए थे। यहाँ पर एक बहुत अच्छी टिप मैं यहाँ देना चाहती हूँ आप सभी को कि अगर वो बहुत सारे आलू ऐसे आते हैं ना जिसमें थोड़ा बहुत पसीज जाते हैं, पसीन मतलब पानी सा पानी सा होने लगता है, ऐसा है तो अगर आप कुछ देर के आलू को फ्रिज में रख सकते हैं ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। और फिर अभी आज की मैं एक अच्छी सी स्टोरी मैं बताती हूँ। सुबह क्या हुआ कि काफ़ी लेट तक जो है मैम का कोई मैसेज नहीं आया कि ऑनलाइन क्लास होनी है या नहीं होनी, तो बहुत लेट आया मैसेज आया। क्लासेस हमेशा साढ़े नौ बजे हो जाती हैं शुरू, और आज मैडम का मैसेज नौ बजे के आसपास आया, अदरवाइज़ आठ बजे तक जो है मैडम का मैसेज आ जाता है, लेकिन नहीं आया। और फिर जो सुबह मुझे लगा आज ऑनलाइन क्लास नहीं होनी है, और मुझे भी सुबह सुबह जो है फिर नाश्ता पाना, सॉरी नहा धो के रेडी होना और पूजा पाठ करना ये भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। सबसे पहले उठकर मैं नहा धो के पूजा पाठ कर लेती हूँ। जिस दिन हिमांक के पापा घर पे होते हैं वो कर देते हैं आजकल, नहीं तो मुझे ही करना होता है। तो फिर बाद में जब ऑनलाइन क्लासेस का मैसेज आया, और ऑनलाइन क्लास में बच्चों के साथ बैठना होता है, नहीं तो कुछ बच्चे गड़बड़ हो जाते हैं, कुछ कभी क्लास कट कर देता है, हिमांक बहुत वो करता है इसके साथ क्लास में। तो फिर वो जैसे ही मैसेज आया, मैसेज आने के बाद क्लास कनेक्ट नहीं हुई, मतलब सारे बच्चे क्लास में बैठे थे, मैडम ये कह रही कि मैंने कनेक्ट करके रख दिया, लेकिन मैम जो है क्लास में दिखाई नहीं दे रही थी। मैम का मेरे पास मैसेज आया कि फ़ोन आया कि आप क्लास में क्यों नहीं हो, तो मैंने कहा मैडम हम सब क्लास में हैं, आप क्लास में नहीं हो। तो फिर मैम बोली कि मैंने तो ज्वाइन किया हुआ है। तो मैम ने दोबारा डिसकनेक्ट करा और दोबारा कनेक्ट किया, फिर भी मैडम ज्वाइन नहीं हो पाई। और फिर ऐसा हुआ कि मैं कहा मैम दोबारा कोई लिंक बनाकर भेजो, वहाँ पर सारे बच्चे ज्वाइन करेंगे। और फिर दोबारा मैम ने लिंक भेजा और ज्वाइन फिर क्लास हुई, मतलब एक डेढ़ घंटा हमारा ऐसे ही ख़राब हो गया। और यहाँ पर भी नाश्ता वगैरह करा के बच्चों को रेडी कर दिया है, हिमांक को नहला दिया है।
और हिमांक ने वरुण ने हिमांक को सॉक्स ला के दी थी और हिमांक ने सॉक्स अपने आप ही जो है वो पहन ली। बहुत खुश होता है, खुशी होती है जब बच्चे धीरे धीरे अपना काम करना सीख जाते हैं। और झाड़ू पोछा लगाने की तो कोई मतलब ही नहीं होता, अभी तक मैंने ऐसा कुछ काम भी किया होगा। यहाँ पर इसको नहला के साथ साथ में मैंने दवाइयाँ भी दे दी हैं। आप ये सोचोगे इतनी सारी, इतने बड़े बॉक्स में दवाइयाँ, ये सारी दवाइयाँ हिमांक की हैं जो चली हुई हैं। और अभी बच्चों को मैंने उधर ही बिठा के रखा है बेड पे ताकि मैं यहाँ पर साफ़ सफाई कर पाऊँ। और ये देखो हिमांक ये मेरा ऐसे ही घूमता रहता है भाई, बहुत परेशान करता है ये बहुत बार। और वैसे ही मैं ऑलरेडी काम में इतना लेट होगी, फिर क्लासेस ख़त्म हुई, उसके बाद नाश्ता वगैरह बनाया, मैं हिमांक को नहलाया और अभी कहीं जाके ये करीबन टाइम हो गया हुआ डेढ़ बजे का। आज ही मान लो सुबह से लेकर शाम के पाँच बजे तक जो है मेरे काम चलते रहे। और पाँच बजे भी जब मैं डॉक्टर के पास गई ना तो हड़बड़ी में ही निकली थी भाई, मतलब ऐसा काम हो गया था। और क्योंकि कल मेरे को बहुत तेज़ बुखार था, मैं उठ भी नहीं पा रही थी और इवन टैबलेट्स वगैरह जो मैंने ली डॉक्टर के पास से वो बहुत अच्छी थी, मेरे को बहुत काफ़ी रिलैक्स जो है वो फील हुआ, तभी तो आज मैं इतना एक्टिव फील कर रही हूँ। और यहाँ पर जो है मेरे एक दिन का मेरा बेड रेस्ट होने का ये फ़ायदा बच्चों ने उठाया है। पता नहीं ये सोफ़े में क्या क्या बुरा पड़ा हुआ था और बच्चों ने पीछे से बहुत ज़्यादा मतलब बिस्किट वगैरह खाए भाई। मतलब आज मेरे झाड़ू में निकालूंगी तब देखना इतने सारे बिस्किट के पैकेट निकलने वाले हैं, बहुत ज़्यादा। और हिमांक को नहलाते टाइम मैंने कपड़े यहीं डाल दिए थे और साथ साथ में मुझे जितना भी ज़रूरी सामान होता है ना मैं साथ साथ में उठाकर लेकर चलती हूँ ताकि बार बार जो है मेरे को चक्कर ना काटने पड़े। सामने जो आपको शूज़ दिख रहे हैं ये मैं मैंने अभी इसलिए यहाँ पर छोड़े हैं क्योंकि ये हिमांक को अभी मैं पहनाऊंगी और ये वरुण की दूसरी चप्पल है, इनको भी मैं साइड में लगा दूँगी। और क्या होता है कि मतलब अपना टाइम बचाने के लिए हर लेडी को, हर औरत को क्या करना होता है, मतलब एक छोटी छोटी जो तरीके होते हैं, छोटी छोटी जो टिप्स होती हैं, मैं वो फॉलो करनी होती हैं। जहाँ से भी गुजरो देख लो कोई सामान जगह ज, उसकी जगह अगर कहीं और रखा हुआ है तो साथ साथ में आप चेक कर लो, अगर ये सामान हमें कहीं रखना है तो उसको साथ साथ में जो है वो सेट कर दो। अभी झाड़ू निकालते निकालते मैंने देखा मेरे को ये बाल्टी साफ़ करनी है, ये आटे की बाल्टी है, आटा बिल्कुल ख़त्म हो गया है। आटा जो है वो पिसने के लिए दिया हुआ है बट अभी तक पिसकर आया नहीं है। मतलब हिमांक के पापा जब ड्यूटी से वापस आएंगे तब लेकर आएंगे, या मैं पड़ोस में किसी को बोल दूंगी वो लोग वहाँ से उठाकर ले आएंगे, क्योंकि मेरे पास अभी एक्टिवा नहीं है इसीलिए। और मेरे कंधे में दर्द फिर से जो है वो शुरू हो गया है, बुखार हुआ ना तब ठंड लग के एक बार फिर से बुखार हुआ और उसकी वजह से एक कंधे में जो है वो दर्द शुरू हो गया। तो भी आज मेहनत बहुत ज़्यादा लगी काम में, क्योंकि बहुत कुछ फैला हुआ था, बच्चों ने कभी कुछ गिरा दिया कहीं पे, कहीं कुछ छिलके गिरे हुए, कहीं वो रैपर गिरा हुआ, कभी कुछ कहीं कुछ गिरा हुआ है। तो अभी बस झाड़ू निकाल दिया अच्छे से और फिर अभी निकालूंगी जो है मैं पोछा लगाऊंगी और अभी बालकनी भी साफ़ कर देती हूँ। ये परसों जो मैंने कपड़े वगैरह धोए थे तो बाल्टियाँ यहाँ यहीं पर सूखने के लिए डाल दी थी, मैंने अंदर नहीं डाली क्योंकि मैं कल उठी नहीं थी, मुझे बहुत बुखार था, जैसे ही आप लोगों को पता ही है, मैंने बताया। तो ऐसे ही फैला हुआ सारा सामान और ये कुछ डस्टिंग वस्टिंग का हिमांक बाहर निकला होगा, ये कपड़े उसने ऐसे ही फैला दिए, डाल दिए नीचे। और अभी कूड़ा जो है इकट्ठा करके डस्टबिन में डाल देते हैं और फिर उसके बाद लगाएंगे पोछा। और हिमांक ना बिल्कुल भी मतलब घूमता रहता है हर जगह, उसके पंजे एक जगह रुकते नहीं हैं, जगह जगह बहुत ज़्यादा घूमता है ये। कूड़ा उठा दिया है हमने और अभी मैं लगाऊंगी पोछा। और जैसे कल पोछा नहीं लगा था तो आज मैं पोछे में थोड़ा सा सरफ डालूंगी क्योंकि लाइजोल वगैरह मेरा सारी जो है वो ख़त्म हो गई हैं। और हिमांक को मैं, और ये जो इसमें हाथ पूछ रही हूँ ये थोड़ा सा है तो अभी मैंने शॉल मेरा ही था जो मैंने अभी इस, इस टाइम पे जो है वो थोड़ा बहुत क्लीनिंग के लिए यूज़ करना शुरू कर दिया और इसको धो के ना मैंने सुखाया हुआ था, तो अभी ये साफ़ सुथरा था तो मैंने हल्के हल्के हाथों पोंछ ली इस पर। और अभी जो मैं लगा लेती हूँ पोछा। और हीटर जो है वो हमारा ढंग से काम नहीं कर रहा है, तो दुकान वाले भैया से मैंने बात करी है, हीटर हमारा ख़राब निकला है। तो भाई दुकान वाले भैया ने कहा कि मैं आते जाते टाइम जो है वो मैं उठा ले ले जाऊंगा यहाँ से, घर से आप मेरे को दे देना। तो मैंने मेरे पापा ने कुछ एक दूसरा हीटर सजेस्ट किया है मुझे, तो मैं आ, फिर भाई बोला कि ना मैं मेरे को टाइम लगेगा तो कल मैं जो है वो हीटर चेंज करवा दूँगा, मैं ही ले आऊँगा दूसरे वाला हीटर। तो मैं कहा चलो ठीक है, मेरी जो एक घुमाई जो है वो बच जाएगी। और मैं हिमांक को यहाँ पर बोल रही थी, दोनों बच्चे यहाँ पर आराम से बैठकर टीवी देख रहे थे। और आजकल मेरे बाल बहुत झड़ रहे हैं भाई, बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं मेरे बाल जगह जगह। अगर मैं आज अवॉइड भी करती थी पोछा लगाना, लेकिन जगह जगह ना मतलब बाल वगैरह गिरते हैं ना तो अच्छा नहीं लगता है, झाड़ू में निकल जाते हैं फिर भी कोई ना कोई बाल रह ही जाते हैं।
हाँ मैं हो गई हूँ रेडी और छोले भिगोए हैं मैंने जाने से पहले। नमक डालना मैं भूल गई थी, अचानक से याद आया मेरे को कि नमक भी डालना है इसमें। और बस निकलेंगे अभी क्लास के लिए जा रहे हैं। क्लास मतलब हिमांक की जो क्लास है उसके लिए हम निकल रहे हैं। और सारी चीज़ें जाते जाते ना चेक करनी होती है भी सारी चीज़ें बंद हैं कि नहीं है। और हिमांक ऑलरेडी नीचे चला गया है, बस मैं जा रही हूँ क्योंकि तीन चार दिन की लगातार हिमांक की छुट्टी हो चुकी है। मेरी तरफ से नहीं हुई थी, डॉक्टर की तरफ से हुई थी, क्योंकि डॉक्टर खुद जो है उसको <clears throat> जुकाम वगैरह लो भाई, मैंने कहा था ना मैं कुछ ना कुछ ज़रूर जल्दी जल्दी में हो ही जाता है। चलो यहीं पे मेरे को याद आ गया मास्क, मास्क लेना। मैं पहले क्या होता था कि अपने जो मैं पर्स लेकर जाती हूँ ये वाला, इस वाले हैंडबैग में ही मैं अपना वो रखती थी, मास्क रखती। हिमांक का तो अब भी है, दो दो रखती हूँ हिमांक के, तो मैं मेरा निकल गया था तो ये रहा, अभी ले लिया मास्क भी। चलते हैं। और ठंड भाई बहुत ज़्यादा, और मैंने अभी तक ना कपड़े नहीं उतारे ऊपर से, कपड़े आने के बाद ही उतारूंगी, लेट हो गई हूँ आज। नीचे का तो झाड़ू पोछा हुआ ही नहीं, <laughs> ऊपर ऊपर का हुआ है, नीचे का नहीं हुआ। तो ये वाला शॉल और सूट, ये वाला जो है मैंने अभी सिलवाया है। जब मैं घर से आई थी ना, मैंने कहा था एक सर्दी का मैंने सिलने के लिए दिया, ये वही सूट है और ये उसका स्टोल है, ये मैंने अलग से मैच करवाया है ये वाला। और ये देखो यहाँ पे तो अभी भी गाड़ी गई थी तो उसके पैरों के निशान है। चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं।
तो जी अभी जो है क्लास वगैरह ख़त्म करके आप देख लो हो गया बिल्कुल अंधेरा और मैं चल पड़ी हूँ घर की तरफ हिमांक को लेकर। और डेली इतने ही अंधेरे में मतलब मैं घर जाकर मतलब पहुँचती हूँ, इतना टाइम हो ही जाता है। I hope आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आया होगा और पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना। और अपना और बच्चे का इतनी सर्दी में ध्यान रखना, फीवर से बहुत चला हुआ है, उससे भी आप जो है थोड़ा सा बच के रहना।